हेलो एवरीवन, आप सबका स्वागत करता हूं एक बार फिर से अपने इस यूट्यूब चैनल DIGITECH GYAN में। तो आज के इस वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं कि पंजाब स्कूल एजुकेशन बोर्ड की तरफ से जो सप्लीमेंट्री रिपेयर के जो एग्ज़ाम होने वाले हैं उनके लिए जो admit card है वो जारी हो चुके हैं। तो आपको इस वीडियो में बताएंगे कि आप अपना जो admit card है उसको कैसे डाउनलोड कर सकते हैं, कैसे आपको पता चलेगा कि आपका एग्ज़ाम किस सेंटर में है और किस डेट को है। तो जो भी आपका admit card होगा उसमें आपको सारी इन्फॉर्मेशन मिलेगी। तो आपका एग्ज़ाम कहाँ पर होगा, किस सेंटर में होगा, एग्ज़ाम की डेट क्या है, एग्ज़ाम की टाइमिंग क्या है, तो सारी जानकारी आपको मिल जाएगी। तो अगर आपने भी सप्लीमेंट्री और रिपेयर के एग्ज़ाम देने हैं तो अपना admit card download कर लीजिए, जिससे कि आपको एग्ज़ाम से पहले ही जो सारी जानकारी है वो मिल सके। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। तो सबसे पहले आपको यहाँ पर PSEB की जो वेबसाइट है उसको ओपन कर लेना है। तो यहाँ पर आपको एक लिंक मिल जाएगा, मिडल प्राइमरी admit card 2023। तो यहाँ पर मैं आपको बता दूं कि अभी तक जो admit card अवेलेबल हुए हैं वो प्राइमरी और मिडल क्लास के लिए हैं। तो जो भी पाँचवीं और आठवीं कक्षा का एग्ज़ाम देना चाहते हैं तो उनके लिए जो admit card है वो जारी हुए हैं। तो अगर आपने सप्लीमेंट्री और रिपेयर का एग्ज़ाम फिल किया है तो आप इसके लिए यहाँ पर अपना जो admit card है उसको डाउनलोड कर सकते हैं। तो आपको admit card download करने के लिए admit card of middle July यहाँ पर क्लिक कर देना है। इस लिंक पर क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पर जुलाई 2023 सेशन सेलेक्ट कर लेना है। उसके बाद आप अपना जो रोल नंबर है वो रेफरेंस के द्वारा या फिर अपना नेम और फादर नेम के द्वारा या फिर ओल्ड रोल नंबर या फिर न्यू रोल नंबर के द्वारा भी अपना admit card download कर सकते हैं। तो यहाँ पर सबसे पहले मैं आपको बताऊंगा कि आप अपने रेफरेंस नंबर से अगर करना चाहते हैं तो यहाँ पर आपको रेफरेंस नंबर फिल करना है और यहाँ पर सर्च बटन पर क्लिक कर देना है। और अगर आप अपना कैंडिडेट नेम और फादर नेम के जरिए अपना roll number admit card download करना चाहते हैं तो इस तरह आप अपना नेम और फादर नेम लिखेंगे और सर्च बटन पर क्लिक करेंगे तो आपको अपना जो admit card है वो मिल जाएगा। अगर हम अपना ओल्ड रोल नंबर के द्वारा अपना admit card download करना चाहते हैं तो यहाँ पर हम अपना old admit card roll number लिख कर सर्च बटन पर क्लिक करेंगे तो हमारा जो admit card है वो डाउनलोड हो जाएगा। तो जैसे ही हमारा admit card download हो जाएगा तो आपको इस तरह से अपना admit card की इंफॉर्मेशन मिलेगी। तो यहाँ पर आपको स्कूल सेंटर कोड दिया गया होगा, इसके अलावा एग्ज़ाम सेंटर कहाँ पर है आपका स्कूल का यहाँ पर नाम दिया गया होगा। इसके अलावा आपका roll number, name, father name, mother name, ये सारी इन्फॉर्मेशन यहाँ पर आपको दी जाएगी। इसके अलावा अगर आपका प्रैक्टिकल एग्ज़ाम है तो उसके बारे में भी यहाँ पर जो डेट है वो बताई जाएगी कि जो प्रैक्टिकल परीक्षा है वो किस डेट से किस डेट तक होगी। उसके बाद अगर हम बात करें अगर आपका जो भी रिपेयर का या कंपार्टमेंट का एग्ज़ाम है उसके लिए जो शेड्यूल है वो यहाँ पर दिया गया होगा। अगर आपकी एक कंपार्टमेंट है या दो है तो वो यहाँ पर बताई जाएगी। सब्जेक्ट कोड क्या है, सब्जेक्ट नेम क्या है, डेट शीट कौन सी है, किस डेट को आपका एग्ज़ाम होगा। तो यहाँ पर 11 जुलाई को जैसे मैथ की रिपेयर है तो यहाँ पर 11 जुलाई को मैथ का एग्ज़ाम होगा।
इसके यहाँ पर बताया गया होगा कि यहाँ पर प्रैक्टिकल सब्जेक्ट है या नहीं है, तो यहाँ पर नो लिखा हुआ है। इसके अलावा यहाँ पर आपके सिग्नेचर होंगे जब आपका एग्ज़ाम होगा, इंग्लिश में, पंजाबी में, और यहाँ पर सिग्नेचर होंगे जो भी आपके एग्ज़ाम में ड्यूटी पर होंगे। तो इस तरह कुछ और जो इंस्ट्रक्शन है वो भी यहाँ पर बताई गई हैं। आप इंस्ट्रक्शंस को भी पढ़ सकते हैं, स्टडी कर सकते हैं कि यहाँ पर आप अपना जो name, father name, mother name, जो फ़ोटो या जो भी सब्जेक्ट है उसको ज़रूर चेक कर लीजिए। अगर कोई प्रॉब्लम है तो आपको PSEB ऑफिस कॉन्टैक्ट करना पड़ेगा। इसके अलावा मोबाइल फ़ोन साथ में नहीं लेके जाना, अपने फ़ोटो कॉपी आप अपने रोल नंबर की ज़रूर पास रख लीजिए क्योंकि बाद में ज़रूरत पड़ सकती है। ऐसा ना हो कि आप अपना जो रोल नंबर है एक ही लेके जाएं और बाद में वो सबमिट कर सकते हैं, तो इसलिए अपने आप पास आपने एक फ़ोटो कॉपी ज़रूर साथ में रखें। और भी बहुत सारी इंस्ट्रक्शन है, तो आपने एग्ज़ाम से एक घंटा पहले पहुंचना है। वो तो जो भी रोल नंबर होगा या जो भी आपके लिखने की जो सामग्री है वही सब आप साथ में लेके जा सकते हैं। तो जल्द ही टेंथ और ट्वेल्थ क्लास के भी जो एडमिट कार्ड है वो भी जारी हो जाएंगे। तो जैसे ही उनके एडमिट कार्ड जारी होंगे तो उसके बारे में भी हम आपको एक वीडियो के जरिए ज़रूर अपडेट करवा देंगे। तो फिलहाल अभी एट्थ क्लास की जो एडमिट कार्ड और प्राइमरी के जो एडमिट कार्ड है वो जारी हुए हैं। तो आज की इस वीडियो में यही अपडेट है। मिलते हैं हमारी किसी नेक्स्ट और इन्फॉर्मेशन वाली वीडियो में। तब तक के लिए गुड बाय, जय हिंद।